Hello everyone, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे the village school master जो कि Oliver Goldsmith द्वारा लिखी गई है। सो, ये हमारे class eight I C S E new Mulberry English का चैप्टर इलेवन है। सो, जो ये हमारी पोएम है the village school master, ये Oliver Goldsmith ने लिखी है। तो ये पोएम जो है Oliver Goldsmith की एक और लंबी सी पोएम है जिसका नाम है डिजर्टेड विलेज। सो ये उसमें से ली गई है क्योंकि ये पोएम जो है सिर्फ तीन स्टैंजा की है हमारी the village school master. So ये डिजर्टेड विलेज से लंबी पोएम से ली गई है। तो टाइटल देखिए हमें समझ में आता है कि जो पोएम है वो होने वाली है गांव के स्कूल मास्टर के बारे में। तो जो हमारे Oliver Goldsmith हैं वो अपने स्कूल मास्टर को याद कर रहे हैं, उनको अपने स्कूल मास्टर की बहुत याद आ रही है और वो इस पोएम में हमें बता रहे हैं कि उनके जो स्कूल मास्टर थे कैसे थे। एक सेंटिमेंट जो स्पीकर के हैं यानी गोल Oliver Goldsmith के जो सेंटिमेंट्स हैं, जो भावनाएं हैं अपने टीचर के लिए, वो इसमें बहुत अच्छी तरीके से हमको देखने के लिए मिलती हैं। तो जो स्कूल मास्टर जो इस पोएम में बताए गए हैं वो शायद Oliver Goldsmith के जो सर थे, टीचर थे, जिनका नाम था थॉमस ब्राइन, तो शायद उन्होंने उन्हीं के लिए ये पोएम लिखी है क्योंकि वो बचपन में उनके टीचर थे। तो इस पोएम में उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स बताई हैं कि उनके स्कूल मास्टर कैसे थे और कैसे गांव वाले उसके स्कूल मास्टर को देखते थे, उनकी कितनी इज्जत करते थे। तो सो हम शुरू करते हैं। तो कहानी हमारी जो पोएम है शुरू होती है जिसमें बताया जाता है कि जो गांव का स्कूल था वो एक स्कूल मास्टर चलाते थे। एक छोटा सा स्कूल था एक छोटे से गांव में। तो पोएम शुरू होती है जिसमें स्कूल की लोकेशन बताई जाती है कि स्कूल कहाँ पे लोकेटेड था। जो स्कूल था वो लोकेट मतलब जो स्कूल था वो सिचुएटेड था एक छोटे से जगह पे, और उस पर जो बाड़ा मतलब एक बाड़ा होता है जैसे गांव में बाड़े लगाते हैं, जैसे कि घरों में लगाते हैं जिससे कि जो जानवर बकरियां जो है उस घर में एंटर ना करें। तो क्योंकि वो स्कूल का था, कोई हाई फाई स्ट्रक्चर नहीं था स्कूल का, और काफ़ी पुरानी बात है ये, तो तो गांव की बात है तो इतना अच्छा स्ट्रक्चर नहीं होगा, तो वो बाड़ा बना हुआ था। तो उसी टूटे फूटे, और बाड़ा भी कैसा था, टूटा फूटा सा बाड़ा था, उसके बगल में जो था स्कूल था। अब जो रोड स्कूल के लिए जाती थी, जो रोड स्कूल तक पहुंचती थी, उसके उसके दोनों तरफ एक खूबसूरत से फूल थे जो बहुत ही प्यारे लगते थे। अब जो स्कूल को मेंशन किया गया है पोएम में कि एक नॉइजी मैंशन, जैसे नॉइजी एक बंगला है जिसमें से जो बच्चे जो पढ़ते हैं वो उन्हें जो है टीचर पढ़ाते हैं, यानी स्कूल मास्टर जो बच्चे हैं बहुत नॉइज़ करते हैं लेकिन फिर भी उन्हें मैनेज करते हैं स्कूल मास्टर। तो जो गांव के जो टीचर थे वो क्लास पढ़ाते थे, हमारे स्कूल के सारे बच्चों को पढ़ाते थे, क्लास को पढ़ाते थे, लेसन्स अच्छे अच्छे लेसन समझाते थे। वो स्ट्रिक्ट, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे, मतलब वेरी स्ट्रिक्ट बोल रखा है इस पोएम में कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे और डिसिप्लिन वाले थे, यानी खुद तो अनुशासन का पालन करते थे, यानी बहुत स्ट्रिक्ट थे, रूल्स भी बनाते थे। अगर कोई उन रूल्स को तोड़ता था, ब्रेक करता था, तो उसको बहुत ज़्यादा डांट पड़ती थी। और ऑब्जर्व भी करते थे कि जो उन्होंने रूल्स बनाए हैं वो बच्चे फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, और जो नहीं करता था तो उनको बहुत ज़्यादा डांट पड़ती थी, गुस्सा सहना पड़ता था उन village schoolmaster का। तो जो स्पीकर है यानी पोइट है वो कहते हैं कि वो और जितने और बच्चे थे जो स्कूल्स बंक करा करते थे, जो होते ना ज़्यादातर बच्चे स्कूल बंक करते हैं, तो वो लोग ना सर से बहुत डरते थे, क्योंकि कभी ना कभी उन सर को पता चल जाता था, उन village schoolmaster को पता चल जाता था कि ये लोग स्कूल बंक किए हैं, तो उनका जो था भाई मूड बहुत ख़राब होता था और कभी ना कभी उन्होंने उन सर का गुस्सा झेला है कि जब सर ने उन्हें पकड़ा हो स्कूल बंक करते हुए। तो बच्चों को ना एक तरह का वो ऑब्जर्व कर लेते थे, वो सर को देख लेते थे कि आज सर का मूड कैसा है, और अगर सर पे जैसे उनके फेस पे बहुत गुस्सा होता था और आँखें गुस्से वाली होती थी, लाल हो रखी होती थी, तो वो समझ जाते थे कि आज ना सर बहुत गुस्से में है और आज का दिन ना गुस्से, आज का दिन बड़ा मुश्किल वाला होने वाला है, क्योंकि सर जो है ज़रा सा भी बिल्कुल भी अगर किसी ने कोई भी गलती की तो किसी को भी छोड़ेंगे नहीं। जो स्कूल मास्टर थे वो कहते हैं कि दो वो बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन वाले थे, गुस्सा करते थे, स्ट्रिक्ट थे और सज़ा भी देते थे, लेकिन वो ना ऑपोजिट थे, कॉन्ट्रडिक्टरी थे। एक तो तरफ, एक तरफ तो बहुत स्ट्रिक्ट थे, लेकिन दूसरे ही तरफ बहुत दयालु थे, बहुत नर्म दिल थे और जोक्स भी क्रैक करते थे वो क्लास में। बहुत सारे जोक्स वो क्लास में बताया करते थे। जब भी वो जोक्स बताते थे तो बच्चे हंसते थे, बहुत खुश होते थे। और बच्चे इसलिए भी हंसते थे, अगर हम मतलब सर को खुश करने के लिए वो ना हंसते थे कि सर ज़रा गुस्सा ना हो जाए कि सर ने जोक क्रैक जोक क्रैक किया, और हम वो सर को ना खुश करने के लिए बस हंस देते थे। थोड़ा सा डरते भी थे कि अगर हम ज़्यादा हंसेंगे या ज़्यादा मजाक उड़ाएंगे तो सर फिर हमको मार ना दें, ठीक है। तो लेकिन वो बहुत खुश होते थे बच्चे। और बच्चे को अगर पता चल जाता था कि आज सर का मूड ख़राब है, आज सर गुस्से में है, तो पूरी क्लास में ये बात फैल जाती थी कि भैया आज सर गुस्से में है, कोई भी परेशानी मत करना सर को, नहीं तो बहुत अच्छे से पिटाई होगी तुम्हारी। लेकिन बेसिकली जो थे ओवरऑल स्कूल मास्टर बहुत ही अच्छे दयालु इंसान थे, उनकी बहुत, उनमें कोई भी एक कमी नहीं थी और उनको वो हमेशा उनका बहुत ज़्यादा प्यार था पढ़ने के लिए, बहुत लर्न करने के लिए उनका प्यार था कि वो तो एक, एक जैसे समझ लो हम तो स्टूडेंट्स हैं या जो बच्चे जो थे वो स्टूडेंट्स थे, लेकिन वो तो टीचर थे, वो तो पढ़ लिख के टीचर बन गए, लेकिन फिर भी उनकी लर्निंग ख़त्म नहीं होती थी, वो हमेशा पढ़ते रहते थे, ज़्यादा ज्ञान लेते रहते थे। वो ये सोचते थे कि जो पढ़ाई है वो कभी ख़त्म नहीं होती, इंसान कभी सीखना बंद नहीं करता, वो हमेशा सीखता चला जाता है। तो वो उन्हें सब चीज़ें सीखने का बहुत ज़्यादा शौक था। तो जो गांव के लोग थे वो जो स्कूल मास्टर हैं उन्हें बहुत ज़्यादा एडमायर करते थे, इतना पसंद करते थे और देख के कहते थे वाह क्या स्कूल मास्टर है, और बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे गांव वाले। और हर एक इंसान उ-, उन सर को बहुत, अ, तारीफ़ें करता था कि कितनी नॉलेज है इनको, तो लिखना आता है, इनको पढ़ना आता है, इनको मैथ्स करनी आती है, भाई ये तो वेदर भी बता देते हैं कि वेदर कैसा है, म-, आसमान बादल बादल को देख के बता देते थे कि कैसा मौसम होने वाला है, और सर्वे वगैरह भी कर देते थे, ज़मीनें वगैरह नाप देते थे और इतने ज़्यादा इंटेलिजेंट थे। और जब डिबेट्स होती थी ना, तो जब कोई भी गांव में डिस्कशन या डिबेट्स होता था तो सर को बहुत रिस्पेक्ट मिलती थी, क्योंकि जो सर थे ना, इनके मास्टर जो स्कूल मास्टर थे ना, वो बहुत ही डिफ़िकल्ट वर्ड्स यूज़ करते थे, बहुत इमोशनल लैंग्वेज यूज़ करते थे, जिससे वो सामने वाले को इम्प्रेस कर सके, सामने वाले को मतलब हरा सके अपने वर्ड से, अपने खूबसूरत स्पीच से और इम्प्रेस कर सके। वो जो गरीब गाँव वाले हैं जिन्हें पढ़ा लिखे नहीं है, उन्हें इतना पढ़ा लिखा नहीं है वो लोग, तो जब वो देखते थे कि वाओ सर इतनी अच्छी डिफ़िकल्ट वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं, इतनी अच्छी लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, इमोशनल लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाते थे कि वाओ कितनी अच्छी। और दो उन गाँव वालों को कुछ समझ में नहीं आता था कि सर क्या बोल रहे हैं, ये स्कूल मास्टर क्या बोल रहे थे, डिफ़िकल्ट उनके सर के ऊपर से जाती थी, लेकिन फिर भी वो इतने खुश होते थे कि भाई इतने आर्ग्यूमेंट्स, इतना सामने वाले को इतने हरा रहे वो अपने आर्ग्यूमेंट से, अपनी डिबेट से, इतनी अच्छी तरीके से जो मास्टर जी हैं वो उन अच्छे से डिबेट करते हैं, लड़ते हैं, तो वो कहते थे वाह इतनी अच्छी स्पीच है कि हमारी नहीं समझ में आ रही भाई, और मास्टर जी को समझना तो हम जैसे छोटे दिमाग वालों की बस की बात नहीं है, उनके लिए तो उन्हीं के टक्कर का कोई होना चाहिए। तो इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे कि अपने आप को ही छोटा दिखाते थे कि मास्टर जी इतने ज़्यादा बड़े हैं। तो जो पोएम है वो रिप्रेजेंट करती है जो अच्छी अच्छी मेमोरीज़ हैं जो पोएट के स्कूल मास्टर के बारे में। अब जो ये हमें जो नरेटर बता रहे हैं, हम ऑफकोर्स Oliver Goldsmith है कि जब वो स्कूल के दिनों में थे, उनके टीचर स्कूल मास्टर कैसे थे, तो वो एक तरह का दुखी भी है, वो एक तरह से याद कर रहे हैं अपने सर को, लिख के बता रहे हैं कि कैसे कैसे उनके सर थे, गाँव वाले कितने रिस्पेक्ट करते थे। तो लेकिन जो पोएम है एक सैड नोट पे एंड होती है कि जो है लास्ट जो आखिरी की दो लाइन है वो प्रेजेंट कंडीशन बताती है, असलियत बताती है। वो कहते हैं कि भाई जो स्कूल टीचर का एक ज़माने में इतना फेमस थे, नाम था, इज्जत थी और लोग इतनी रिस्पेक्ट करते थे, ठीक है, और वो सोचते हैं कि उन्हीं की वजह से आज वो इतने कामयाब हैं, वो एक पोएट बन गए हैं अब। तो वो ये कहते हैं कि जब मैं अपने स्कूल की यादों को देखता हूँ तो अब भूली बिसरी यादें लगती हैं, क्योंकि कभी उनको इतना नाम था, उस स्कूल को, उस टीचर को कोई भी नहीं जानता है, मतलब सब भूल गए हैं उस स्कूल को जिसकी वजह से आज वो इतने कामयाब हुए हैं। सो I hope आपको ये वीडियो समझ में आई हो, आपको ये लेसन समझ में आया हो। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। एंड मैंने बाकी भी मलबरी english के मैंने चैप्टर्स बनाए हैं, ग्रैंड फादर एंड द पाइथन में बनाने वाली हूँ, एंड बाकी सिलेबस भी मैं जल्द ही कंप्लीट कर दूँगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।